Hello my dear students, welcome to Taran Sir Classes. और आज आपके लिए लेकर आया हूँ क्लास नाइन्थ की सिविक्स की बुक से चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है ELECTORAL POLITICS। और इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ MULTIPLE CHOICE QUESTIONS। जैसा कि मुझे बच्चों ने बोला कि आप इस वीडियो को अपलोड कीजिए, और आप देख सकते हैं पार्ट वन है और पार्ट टू भी आपको बहुत जल्द दे दूंगा मैं इसी के साथ। तो देखते हैं बच्चों, फर्स्ट क्वेश्चन क्या आपको बताना है, which party ruled over Haryana between 1982 to 1987। यानी इस वक्त की बात करें तो किस पार्टी ने रूल किया था हरियाणा में। ऑप्शन आपके सामने है बीजेपी या फिर कांग्रेस या फिर लोकदल या फिर कम्युनिस्ट पार्टी। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन बी, यानी कांग्रेस पार्टी ने जो है इस टाइम तक रूल किया था इस 1982 और 1987 के बीच में। आप चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू के लिए, who was the opposition leader against the Congress party between 1982 to 1987। यानी इस वक्त की बात करें तो कांग्रेस का जो ऑपोजिशन लीडर जो है वो कौन था। ऑप्शन आपके सामने है चौधरी देवीलाल, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, चौधरी चरण सिंह या फिर नारायण सिंह। तो बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर है चौधरी देवीलाल जो है वो स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन लीडर थे उस टाइम जो है कांग्रेस की। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए। At the time Chaudhary Devilal led a movement, उन्होंने एक मूवमेंट स्टार्ट किया था, एक आंदोलन स्टार्ट किया था और उस आंदोलन का आपको नाम बताना है। ऑप्शन आपके सामने है गरीबी हटाओ, न्याय युद्ध, धर्म युद्ध या फिर धर्म कर्म। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर क्या है, न्याय युद्ध, यानी उन्होंने जिस आंदोलन को स्टार्ट किया उसका नाम था न्याय युद्ध। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के लिए, which party was formed by Chaudhary Devilal. उन्होंने जो है कौन सी पार्टी जो है फॉर्म की थी। तो आपके सामने ऑप्शन है लोकदल, लोकपाल, जनता दल या फिर I N L D, जिसे हम बोलेंगे इनेलो। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, इसका राइट आंसर इज लोकदल जो है उन्होंने पार्टी फॉर्म की थी। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर फाइव के लिए। If his party won the elections his government would waive the loans of the farmer and even small businessman. तो यहाँ ये कहने की बात की जा रही है कि अगर उनकी पार्टी जो है जीत जाती है इलेक्शंस को तो उसकी जो पार्टी है वो सभी छोटे-छोटे फार्मर्स का या फिर जो भी छोटे-छोटे जो बिजनेसमैन हैं उन सब का लोन जो है माफ कर देगी। तो आपको बताना है कि ये पार्टी कौन सी थी, तो ऑप्शन आपके सामने है या किसकी पार्टी थी वो, तो चौधरी चरण सिंह की, चौधरी कृष्ण सिंह की या चौधरी ओम प्रकाश की या फिर हम कहें नन ऑफ दीज। तो बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर है नन ऑफ दीज, क्योंकि ये स्टेटमेंट जो बोली थी वो, अ, चौधरी देवीलाल जी ने बोली थी और उनकी यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया नाम, तो इसलिए correct answer according to statement जो है नन ऑफ दीज होना चाहिए क्योंकि उनका नाम यहाँ मेंशन नहीं है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए। How many seats were won by the Lok Dal and its allies in the, uh, state assembly elections? यानी उनकी जो साथी पार्टी हैं या लोकदल उन, उन्होंने मिलकर जो है 1987 के इलेक्शन में कितनी सीट जीती थी। तो ऑप्शन आपके सामने है 76 आउट ऑफ 90, 74 आउट ऑफ 85, 60 आउट ऑफ 90 या फिर 75 आउट ऑफ 90।
तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए 76 आउट ऑफ 90। आपको एक पल के लिए लगा होगा कि शायद 60 सीट्स जो हैं, तो इतना बता दें बच्चों कि जो 60 सीट्स हैं वो अकेली लोकदल की थी, लेकिन मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि लोकदल के साथ उनके जो साथी या सहायक पार्टी भी हैं उन्होंने टोटल कितनी जीती थी, तो करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन ए। अब चलते हैं बच्चों हम नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। How many seats were won by Lok Dal alone? तो अगर आपने पीछे वाला आंसर ध्यान से सुना है आपके पास आंसर होना चाहिए। ऑप्शन आपके सामने है 60, 55, 50 या फिर 56। और यहाँ करेक्ट आंसर है 60 सीट्स जो है वो अकेले लोकदल ने जीती थी। इसका मतलब क्या है, मेजोरिटी में थे वो लोग। अब चलते हैं, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। How many seats were won by Congress party in assembly elections of 1987? और बच्चों ऑप्शन आपके सामने हैं 10 सीट्स, 5 सीट्स, 7 सीट्स या फिर 15 सीट्स। तो बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, यानी सिर्फ उन्होंने 5 सीट्स जीती थी। और अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9 के लिए। Who invited Chaudhary Devilal to be elected as the, the new chief minister? यानी किन्होंने इनवाइट किया उनको कि आपको जो है नया चीफ मिनिस्टर बनाया जा रहा है। ऑप्शन आपके सामने है the president, the ex chief minister, the governor या फिर प्राइम मिनिस्टर। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है the the governor. In fact हम कहेंगे प्रेसिडेंट, नहीं ऐसा नहीं है, प्रेसिडेंट जो है सेंटर में काम करते हैं। और करेक्ट आंसर क्या है? द गवर्नर, यानी गवर्नर जो है वो हमेशा चीफ मिनिस्टर को इनवाइट करते हैं, अ, जो ओथ लेने के लिए कि आप आ जाइए और आप जो है, अ, अपॉइंटेड हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10 के लिए। Whom did the newly elected members of the Legislative Assembly chose as the, as their leader? यानी अब आपको बताना है कि जो, अ, दूसरे जो मेंबर हैं, इनफैक्ट हम कहें कि मेजोरिटी में जो थे, उन्होंने किसको अपना लीडर चुना कि ठीक है आप जो है हमारे हेड बन जाइए। तो ऑप्शन आपके सामने है चौधरी चरण सिंह को या चौधरी देवीलाल को या लाला लाजपत राय को या फिर श्री नारायण सिंह को। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है of course it's very clear, Chaudhary Devilal जो है उनको जो है कहा सभी ने कि ठीक है आप हमारे लीडर बन जाइए, क्योंकि वो मेजोरिटी में थे और सर्वसम्मति से उनको जो है चीफ मिनिस्टर बना दिया जाता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 के लिए। For how long did Chaudhary Devilal party rule? कितने वक्त तक उनकी पार्टी ने रूल किया? ऑप्शन आपके सामने है for 3 years, for 4 years, for 5 years और फॉर 2 ईयर्स। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है ओनली फॉर 4 ईयर्स, यानी उन्होंने रूल किया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12 के लिए। When did the next state assembly election held after 1987? तो यानी फिर से दोबारा इलेक्शन कब हुए थे 1987 के बाद? तो ऑप्शन आपके सामने है 1989, 1990, 1991 या फिर 1992।
तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, 1991 में इलेक्शन हुए थे फिर से दोबारा से। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 के लिए। Which statement is true about the right to vote, यानी अगर हम राइट टू वोट की बात करें, जो हमारा वोटिंग राइट है उसकी बात करें तो कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है? तो ऑप्शन आपके सामने है that everyone should have one vote, या फिर कहीं every vote should have equal value, या कहीं ओनली ए, या फिर दोनों ही ऑप्शन करेक्ट होने चाहिए। तो बच्चों यहाँ राइट टू वोट को लेकर अगर कहें तो दोनों ही ऑप्शन करेक्ट होने चाहिए कि हर किसी की जो एक वोट होनी चाहिए और उस वोट की वैल्यू भी जो है इक्वल होनी चाहिए, यानी वन वैल्यू होनी चाहिए, one vote is equal to one value. तो इसलिए दोनों ऑप्शन करेक्ट होनी चाहिए। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 14 के लिए। What are elections all about, यानी इलेक्शंस जो हैं उनको अगर कहें कि किसके बारे में होते हैं, पॉलिटिक्स के बारे में या फिर पॉलिटिकल पार्टीज के बारे में या फिर पॉलिटिकल कंपटीशन के बारे में या फिर पॉलिटिकल पावर के बारे में। तो बच्चों अकॉर्डिंग टू द टेक्स्ट हमें आंसर लेना है। तो yes, the right answer is political competition, यानी इलेक्शंस का मतलब है आपका जो पॉलिटिकल कंपटीशन होगा, अगर आपकी पार्टी में दमखम है तो आप जीत जाइए। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15, at the constituency level what form does election take place, यानी किस फॉर्म में इलेक्शन जो है होते हैं। अगर कॉन्स्टिट्यूएंसी लेवल की बात की जाए तो ऑप्शंस आपके सामने है। फर्स्ट ऑप्शन है at the constituency level it takes form of competition among several candidates, या फिर सेकंड ऑप्शन है कंपटीशन अमंग वोटर्स, या थर्ड ऑप्शन है कंपटीशन अमंग पॉलिटिकल पार्टीज, या फिर कहें competition among various pressure groups. तो करेक्ट आंसर बच्चों क्या होना चाहिए? Yes, the right answer is option A, यानी एट द कॉन्स्टिट्यूएंसी लेवल की अगर बात करें it takes form of competition among several candidates जो हैं, इस राइट आंसर, यानी अलग-अलग कैंडिडेट्स के बीच में कंपटीशन होता है। तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 में क्या है, विच स्टेटमेंट इज ट्रू, यानी कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है about the political leaders all over the world, यानी जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड उनके बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही है। तो political leaders like all other professionals are motivated by a desire to advance their career, यानी जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं दूसरे प्रोफेशनल्स की तरह वो भी चाहते हैं कि उनका जो है करियर आगे बढ़े। सेकंड ऑप्शन है they want to remain in power और get power and position for themselves, और वो हमेशा चाहते हैं कि वो पावर में रहें या उनको पावर मिले या पोजीशंस उनकी जो है वो मिले। और थर्ड ऑप्शन में देखिए ओनली ए या फिर कहें बोथ ए एंड बी दोनों ही करेक्ट होनी चाहिए। तो बच्चों हम कहेंगे कि दोनों ही बातें करेक्ट हैं, बोथ ए एंड बी जो है बोथ आर करेक्ट, क्योंकि ऐसा होता है कि वो हमेशा पावर में रहना चाहते हैं और छोड़ के नहीं जाना चाहते उसे। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 के लिए, what is the best way to improve the political leaders. अगर आप चाहते हैं कि पॉलिटिकल लीडर्स को इंप्रूव किया जाए तो उसका सबसे बेस्ट सोल्यूशन क्या है? Uh, try to improve तो आपको जो है देखना है फर्स्ट ऑप्शन क्या है, इसमें है try and improve the knowledge and character of political leaders, या सेकंड ऑप्शन है set up a system where political leaders are rewarded, uh, for serving the people and punished for not doing so, या थर्ड ऑप्शन है ओनली ए, या फिर बोथ ए एंड बी। यहाँ पर भी दोनों करेक्ट होने चाहिए। तो बच्चों हम कहेंगे कि यहाँ पर भी जो है बोथ ए एंड बी जो है करेक्ट होनी चाहिए। देखिए फर्स्ट ऑप्शन क्या है, ये आप कोशिश कीजिए, अ, उन लीडर्स की नॉलेज या उनके कैरेक्टर को बेटर करने की, और दूसरा है कि एक ऐसा सिस्टम होना चाहिए अगर वो अच्छा काम करते हैं तो उनको रिवार्ड दिया जाए, और अगर वो अच्छा काम नहीं करते तो उनको पनिशमेंट होनी चाहिए। यानी ये किस सेंस में कहा गया है, रिवॉर्ड होता है कि उनको आप नेक्स्ट टाइम फिर से चूज करें, और पनिशमेंट होती है कि आप नेक्स्ट टाइम उनको चूज मत करें। तो अब चलते हैं बच्चों हम नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में है who decides this reward and punishment for the people, या हम कहें कि, अ, जो ये रिवार्ड या पनिशमेंट, इनफैक्ट हम कहें not people but leaders, in leaders के लिए जो रिवार्ड और पनिशमेंट की बात को हो रही है ये कौन डिसाइड करता है। तो ऑप्शन आपके सामने है प्राइम मिनिस्टर, या कहें कि प्रेसिडेंट, या कहें पार्लियामेंट, या फिर कहें पीपल। तो बच्चों यहाँ एग्जैक्ट आंसर क्या होना चाहिए? ये of course the right answer is people, क्योंकि इन्हीं लीडर्स के लिए वो, अ, इस रिवार्ड की या पनिशमेंट की बात करते हैं। इनफैक्ट रिवार्ड होता है इनाम, और पनिशमेंट आपको पता है सजा होती है, और वो मैंने आपको हिंट दे ही दिया है कि अगर वो अच्छा काम करेंगे तो उनको फिर से चूज किया जाएगा, अगर अच्छा काम नहीं करेंगे तो फिर उनको चूज नहीं किया जाता है ना। अब चलते हैं हम बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Lok Sabha and Vidhan Sabha elections are held after, यानी लोकसभा और विधानसभा इलेक्शंस की बात करें तो कितने टाइम के बाद वो होते हैं, 3 इयर्स, 4 इयर्स, 5 इयर्स या फिर 6 इयर्स। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, ये 5 साल के बाद होते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 20 के लिए। When elections are held in all constituencies at the same time, either on the same day or within a few days, यानी जब किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, इनफैक्ट, uh, ऑल कॉन्स्टिट्यूएंसीज की बात करें, सेम टाइम पे होते हैं, किसी भी दिन हो सकते हैं या फ्यू डेज के अंदर होते हैं, तो what do we call such elections, ऐसे इलेक्शंस को हम क्या नाम देते हैं? हम कहेंगे अ जनरल इलेक्शन या फिर assembly election, a mid term election या नन ऑफ दीज। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है, हम ऐसी इलेक्शन को बोलते हैं अ जनरल इलेक्शन जो है। अ, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21 के लिए। लेकिन जब इलेक्शन होते हैं only for one constituency to fill the vacancy, वो जिस जो कॉज हुई है या जिसकी वजह से हुई है, कोई डेथ हो चुकी है या किसी ने रिजाइन कर दिया है उस वजह से होती है, तो ऐसे इलेक्शन को फिर क्या नाम दिया जाता है? Mid term election, single election, by election या नन ऑफ दीज। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है बाई इलेक्शन जो है हम इसे कहेंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, क्वेश्चन नंबर 22। When the country is divided into different areas for purpose of elections, तो what are these areas called? यानी अगर आप कंट्री को अलग-अलग एरियाज में डिवाइड करते हैं इलेक्शन के लिए, इन एरियाज को क्या कहा जाता है? पोलिंग बूथ, या फिर हम कहें इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज, या फिर कहें इलेक्शन कैंपेन, या कहें इलेक्शन स्टेशंस। तो क्या होना चाहिए बच्चों करेक्ट आंसर यहाँ पर?
तो बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर है इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो है हम इसको नाम देते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 23 के लिए। How many representatives are elected by the voters of a particular area, यानी कितने जो है लीडर्स या रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज किया जाता है वहां के पर्टिकुलर वोटर के द्वारा एक पर्टिकुलर एरिया में। तो ऑप्शन आपके सामने है 1, 2, 3 या फिर 4। तो बच्चों इट्स वेरी सिंपल, अगर एक पर्टिकुलर एरिया की बात होती है तो वहां से एक ही रिप्रेजेंटेटिव को चूज किया जाएगा, इसलिए करेक्ट आंसर क्या है, ओनली 1। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24 के लिए। For Lok Sabha elections the country is divided into how many constituencies. अगर लोकसभा इलेक्शंस की बात करें तो कितनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड किया गया है कंट्री को। ऑप्शन आपके सामने है 542, 543, 544 या फिर 546। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में इसको डिवाइड किया गया है, जिसमें जो है कुछ सीट्स जनरल कैटेगरी के लिए हैं, कुछ शेड्यूल कास्ट के लिए और कुछ शेड्यूल ट्राइब्स के लिए भी फिक्स की गई हैं। तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25 के लिए। The representative elected from each constituency is called, यानी जो रिप्रेजेंटेटिव जो है जिसको हर कॉन्स्टिट्यूएंसी से चूज किया जाता है ऐसी जगह में उसको क्या कहा जाता है, विनर या फिर एमपी या फिर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या कहीं बोथ बी एंड सी दोनों ही करेक्ट होने चाहिए। तो बच्चों यहाँ करेक्ट आंसर है MP and member of parliament, दोनों सेम ही चीजें हैं, both B and C is the right answer. तो बच्चों इन्हीं क्वेश्चंस के साथ इस वीडियो को यहाँ स्टॉप करूंगा, but I, as I have told you I will definitely bring part 2 very soon, so keep on watching Taran Sir Classes. और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल की प्लेलिस्ट को विजिट नहीं किया तो वो भी कीजिएगा for more videos in English as well. So thank you and have very nice day.